अब आज का वीडियो ने बहुत ज़दा इंपोर्टेंट है मतलब बहुत ज़दा इंपोर्टेंट ये वीडियो मैं नहीं बनाता ये वीडियो आप लोगों के डिमांड पे मैं बना रहा हूं बहुत सारे इंस्ट्राग्राम पे मैसेज़ेस आ रहे हैं इसके लिए और की इंफरमिशन देने वाले हैं आपको अच्छी तरीके से step by step समझाने वाले हैं कि प्रिसेट आप कैसे बना सकते हो प्रिसेट के उपर अपना नाख कैसे लिख सकते हो तो चलिए इस कमाल की वीडियो को स्टार्ट करते हैं लेकिन इस से पेले आप से एक छोटी सी रिक्व हुआ हुआ है हुआ हुआ है तो जैसे कि आप लोग देख पर हैं हम लाइट रूम मोपाइल एप को ओपन के लिए हैं ठीक है लाइट रूम एप का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा आप डाउनलोड कर सकते हैं अगर आपने अभी तक नहीं कराया ठीक है तो लाइ मैं यहां से प्रिशेट बनाने के लिए फोटो को ओपन कर लेता हूं तो इस फोटो को मैं यहां से सिलेक्ट कर लेता हूं यहां से एड़ पर क्लिक कर देता हूं ठीक है तो कि यह फोटो यहां से एड़ होई मैं से ओपन कर लेता हूं जब फोटो को आप ओपन करेंगे तो आपको इस तरह का इंटरफेस दिखेगा तो आपको सबसे पहले बहुत सिंपल हैं आपको लाइड रूम के अंदर एडिरीटिं कर लानी है ठीक है तो इडिटिंग के विडियोस में बहुत सरी बनाया हुआ हूँ और आप लोगों को लैटरोम एडिट करने आता ही होगा तो इस तरीके से आपको एडिट करने नहीं मैं तुरा सा फास्टली एडिट करके आपको मतलब बता दे चाहूं कि प्रीसेट कैसे बनाते हैं और इस पे न home button पर क्लिक करके कट करदेना खीड कि तो मतलब अपने फोने के होम बटन जो होती है नहीं जिस से आप सिधा आजाते हो home पर मतलब यहाँ सिर्फी आपको यहां प्याइच लाब के अंदर आ जाना है तो पिकसा टैब का भी लिंग आपको description बिल Owlod कर सकते हैं पिक आपको यहाँ पे मिलेघी करेंगे प्लिक करने के बाद यहां से थ्वड़ा सा ऊपर इसको करना है और यहांसे आपको फिल कर यह आपको कारते हैं च्रोड प्लिक करते हैं च Derna है कर देना है तो । चाहो तो पूरे सिर्ण मतलब इसको आड़ पार पार ata कर सकते हो जैसा आपको इच्छा यह कोई जरूर नहीं कि मैं जैसा करूंगा आपको स्वेंन वह सागरना हुगा ऐसे कोई नहीं है ठीक है तो आपको जीस तरीके से आपको नाम लिखना हो उस तरीके से आप set कर लेना ओगे तो guys हमने यहां से पूरी अच्छी तरीके set कर लिया है आप done कर देना है तो इतना हो जाने के बाद अब आपको यहां text का एक option मिलेगा text पर click कर देना है और यहां से जैसे कि muddy yellow वाला preset हम लोगों को बनाना है जैसे कि हम लोगों इने edit किया था उसमें yellow था ठीक है तो यहां से मैं लिख देता हूँ muddy yellow ठीक है muddy yellow tone मतलब yellow tone हमने लिख दिया और यहां से अब आपको simply done कर देना है तो आप जिस भी preset को बनाओगो उसका नाम आप चाहो तो यहां पर लिख सकते हो तो यहां से इसको हम बड़ा कर लेते हैं और इस तरीके से आपको set कर लेना है तो यहां से हमने गई जिसमें set के लिए यह black color का जो हमने एक से अब यहां से दूसरा text हम एड करेंगे इसमें हम अपने Channel का नाम लेंगे जैसे की हमारे चैनल का नाम है आल्या इडित्ट तो मैं simply यहां से आई इडित्ट लिख दिया अब यहां से right क्लिक कर लेना है या अप अपने चैनल के नाम लिखिया थिए ठीक है एकष चैनल है तो नहीं तो आप अपना नाम भी लिख सकते हो ओके तो यहांसे इतना हो जाने के बाद डंड कर लेना है तो गवज पिक्साइट में इतना ही क्याना था आपको अप्सिभली इस फोम्ट को सेब कर लेना है यहांसे इसा ड्रॉटूल में आकर यहां 3 डॉट की आइकना है और श्यूभा में कर लेना है उसी फोटो को आपको उपन करना हूगा लाइट रूम अपके अंदर तो मैं यहां से लाईटूम अंधर आ जोता हूं और यह == उल धितिंग किया था सुब passarकम यहां से आपको कॉपी सेटिंग कर लेना है कोपी सेटिंग करने के बाद यहां आपको राइट क्लिक कर देना है अब इस फोटो को एड़ कर लेना है जो कि हम लोगों ने अभी पिक्सा टैप के अंदर टेक्स्ट को एड़ गिया और जो भी हमने प्रोसेस किया पिक्सा टैप प्रिष्ट के अंदर उस फोटो को सिंपली हम एड़ कर लेंगे ठीक है तो यह रही हमारी फोटो खुल के आ गया तो यह फोटो को हमने पिक्सा टाइब के अंदर बनाया था जिसमें लोगों ने चैनल के नाम लिखा था लब हम लिखा था आपने नहीं तो सिंपली यहां से प। आजना है और यहां से आपको पेस्ट सट kita कर देना होगा यहां 3.it के आइकोन पर क्लिक करेंगे नीची करेंगे और यहांग को मिल जीए कि बस्पे ट्रेंग करना और देख लीजे हमारा प्रीजेट बनके हो गया कि और यहां से एक्सपोर्ट करने के बाद यहां दिखेए NG आपको फाइल टाइब जो दिख रहा है इसे आपको धेंग कर देना है ठीक है यहां से इतना हो जाने के बाद यहां को राइट क्लिक मिलेगा उपर इसपर कलिक कर देना है तो यहां से इतना काम होने के पाथ यह कुछ processing हो गर प्रेडिंग वह लोडिंग होगा जो भी होगा है इस सब हो जाने के बाद पी हमारा प्रीशेट बनके हो गया है क्लिक देखिए यह रही option इस पर क्लिक करने के बाद इस प्रिसेट को हम एड़ करते हैं जो कि हम लोगों ने अभी बनाया तो यह थोरे सी प्रोसेसिंग होगी और यह रही हमारी प्रिसेट में सिंप्ली इसे एड़ कर लेता हूँ यहां से प्रिसेट एड़ हो चुकी है अब साथ ही एक दूसरा फोटो भी हम आपको एड़ करके दिखा रहे हैं ठीक है ताकि आपको पता चल जाए कि कैसे मतलब यह प्रिसेट कर भी रही है या नहीं कर रही है मैंने आपको गलत दिखा दिया ऐसा कुछ यह सारा ब्रह्म आइड़ कर लिया देखिए अप पर क्लिक कर देता हूं तो एक फोटो जो थे हैड़ हobia अब अपने प्रिसेट केमों आप पडिद करते हैं जो कि हम लोगों serpentin को बनाया है तो यह रही defect अभ यहां से सेटिंग को क्लिक करना है और यह हमारी दूसरी फोटो यहां त्री रोड के आई-गन पर क्लिक करेंगे नीचे कर देना है ठीक है तो यह रही पेस्ट सटिंग तो इस पर क्लिक करता है या नहीं वाँ सिर्फ एक क्लीक में हमारी फोटो इतनी गजब के पेडि़क यानि कि यह preset work कर रहा है नाम भी इस पे लिख सकते हैं तो इस तरीके से कईज़ आपको preset बनाना है lightroom app के अंदर और preset पे नाम लिखना है तो मुझे उमीद है कि ये दोनों doubt आपके clear हो गए होगे फिर भी अगर आप लोगों का और भी कोई queries है आप कुछ भी पूछना चाहते हो तो इस वीडियो के नीचे comment जरूर करना आपका भाई आपको reply करेगा अगर ज़्यादा important comment हो तो उस वीडियो भी बना देंगे तो गैस फिलाल के लिए इतना ही जल्द लोटते किसे नई वीडियो में अगले टॉपिक साथ तब तक लिए भाई को ऐसे support करो love you all take care bye bye